कासिपूर में भीते दिनों बादपूर रोड इस्थित रोडवेज के वर्क्सॉप में तीन बसों के जल जाने से रोडवेज परसासन की आंख खुली है जिसके बाद कासिपूर रोडवेज में सुरक्षा कड़ी करने के लिए CCTV कैमरे लगाए गए हैं साथ ही घटना वाली रात चौकिदारी कर रहे शरीव खां को निलंबित कर दिया गया है इसके लाब जो है जो है जो हमाँ पर चौकिदार थे उनकी खिलाब क्या कारवाई अमल में लाएगी हेलो उत्राखन नियोज के लिए कासिपूर्चाई कुंदन सर्मा की रिपोर्ट